इस देश में दो कानून चलते, एक आपके लिए, आम आदमी के लिए, और Anil Ambani के लिए अलग कानून है, क्योंकि ये देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के मित्र है। उनकी एक कंपनी है रिलायंस होम्स फाइनेंस लिमिटेड। कल SEBI ने इस कंपनी को बैन किया, Anil Ambani को शेयर मार्केट से पाँच साल के लिए बैन किया और उनके ऊपर 25 करोड़ रुपए का फाइन लगाया। सुनकर ऐसा लगेगा कि SEBI बहुत बढ़िया काम कर रही है। असल में SEBI और सरकार Anil Ambani को बचा रही है। देखिए, रिलायंस होम्स फाइनेंस लिमिटेड का काम था कि फाइनेंस करना। SEBI का इन्वेस्टिगेशन पे ये पता चला कि Anil Ambani खुद ऐसे लोगों को फाइनेंस करते थे जहां से पैसे आने की उम्मीद नहीं थी। मतलब डिलिबरेट एक्ट था और जानबूझ के मनी साइफन ऑफ करने का काम था ये इनका। अब आपने अगर ये किया होता तो आपके ऊपर चार सौ बीसी का केस किया जाता, एमपीआईडी लगाया जाता और आपको जेल भेजा जाता। बट Anil Ambani जी के साथ ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। और रिटेल इन्वेस्टर जो शेयर मार्केट में इनकी कंपनी का शेयर्स लिया, ऐसे नौ लाख इन्वेस्टर को छब्बीस हजार करोड़ का नुकसान हुआ है, क्योंकि इनका करीबन दो करोड़ अस्सी लाख शेयर्स थे, सिक्सटी रुपीस में लोगों ने खरीदा था, आज सत्तर पैसा कीमत है। तो एक खुलेआम Anil Ambani को बचाने की कोशिश कर रहे हैं और छब्बीस हजार करोड़ सिर्फ एक कंपनी में Anil Ambani के छब्बीस हजार करोड़ जनता का लूट लिया है। इसी तरह इनके दूसरे कंपनी है, रिलायंस कैपिटल है, रिलायंस कम्युनिकेशन हो, Reliance infrastructure, Reliance naval and engineering और रिलायंस पावर। देश की सरकार को जनता से जो ये पैसा लूटा है इनको वापस मिलना चाहिए और Anil Ambani को जेल भेजने का काम सरकार को करना चाहिए। धन्यवाद।